लोकसभा चुनाव के लिए Congress ने दिल्ली में अपनी तीनों सीटों पर उम्मीदवार घोषित कर दिए हैं, लेकिन इन तीनों में से उत्तर पूर्वी दिल्ली की लोकसभा सीट सबसे ज्यादा चर्चाओं में बनी हुई है, जिसका कारण है यहां से Congress के उम्मीदवार Kanhaiya Kumar. 2019 में bjp ने दिल्ली की सभी सात सीटों पर चुनाव जीता था, लेकिन इस बार पार्टी ने सात में से छह सांसदों के टिकट ही काट दिए। दरअसल bjp को सांसदों के खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी का डर लग रहा था। सिर्फ उत्तर पूर्वी दिल्ली के सांसद Manoj Tiwari अपना टिकट बचा पाए। वैसे चर्चा तो उनके टिकट कटने को लेकर भी चल रही थी। अब तिवारी का सामना Congress के युवा नेता Kanhaiya Kumar से है। एक तरफ कला क्षेत्र से राजनीति में आए Manoj Tiwari हैं, तो दूसरी तरफ छात्र संघ की राजनीति से देश की राजनीति में छाए Kanhaiya Kumar हैं। Kanhaiya Kumar राहुल की भारत जोड़ो यात्रा में भी rahul gandhi के साथ कदम से कदम मिलाकर चले थे, जिसके बाद वो rahul gandhi की पसंद भी बन गए। वैसे Kanhaiya Kumar की राजनीति में शुरुआत सीपीआई से हुई। वो बिहार की बेगूसराय सीट से सीपीआई की टिकट पर ही 2019 में लोकसभा का चुनाव लड़े थे, लेकिन जीत हासिल नहीं कर पाए थे। कन्हैया जेएनयू में छात्र संघ के अध्यक्ष रह चुके हैं। हालांकि इस दौरान वो विवादों में भी फंस गए थे। जेएनयू में कथित देश विरोधी नारेबाजी हुई थी, जिसे लेकर कन्हैया के खिलाफ मामला भी दर्ज किया गया था। ये मामला अभी भी कोर्ट में चल रहा है, लेकिन अभी तक कुछ भी साबित नहीं हुआ है। कन्हैया के Congress में आने के बाद से ही उनके कदम तेजी से सफलता की सीढ़ियां चढ़ रहे हैं और अब Congress ने उन्हें दिल्ली से टिकट भी दे दिया है। कन्हैया के भाषणों में गरीब, मजदूर, दलित, शोषित, वंचित की बात अधिक रहती है। नॉर्थ ईस्ट लोकसभा क्षेत्र में बड़ी तादाद यूपी, बिहार, हरियाणा जैसे राज्यों से आकर मेहनत मजदूरी कर रहे जीवन यापन करने वाले लोग हैं। लेफ्ट से आए कन्हैया के चेहरे पर Congress की रणनीति इस वोटर वर्ग को साधने की भी है। जेएनयू के पूर्व छात्र संघ अध्यक्ष को Congress ने सीट से उतारा तो इसके पीछे भी उसका अपना गणित है। Congress की रणनीति कन्हैया के सहारे Manoj Tiwari के पूर्वांचली वोट बैंक में सेंध लगाने के साथ ही दलित, पिछड़ा, अल्पसंख्यक और मजदूर वर्ग को साथ लाकर वोटों का नया समीकरण गढ़ने की भी है। Kanhaiya Kumar अपने भाषणों में युवाओं और रोजगार के साथ ही दलित, पिछड़े और दबे कुचले वर्गों की बात करते हैं। और उत्तर पूर्वी दिल्ली के जातीय समीकरण की बात की जाए तो यहाँ ओबीसी इक्कीस दशमलव पिछहत्तर प्रतिशत, बीस दशमलव चौहत्तर प्रतिशत मुस्लिम आबादी है, जबकि सोलह दशमलव तीस प्रतिशत गुर्जर और सात दशमलव सत्तावन प्रतिशत पंजाबी, चार प्रतिशत और वैश्य चार दशमलव अड़सठ वैश्य हैं। तो ऐसे में Congress पिछले 10 साल से सांसद Manoj Tiwari को लेकर एंटी इनकम्बेंसी कैश कराने की कोशिश में जुटी हुई है। ऐसे में दलित, मुस्लिम, ओबीसी वोट और पूर्वांचली वोटर्स को साधने के लिए इस सीट से कन्हैया को खड़ा किया गया है। नॉर्थ ईस्ट दिल्ली लोकसभा सीट के चुनाव नतीजे तय करने में पूर्वांचली वोटर्स का रोल भी निर्णायक माना जाता है। इस सीट के समीकरणों की बात करें तो यूपी और बिहार से नाता रखने वाले मतदाताओं की तादाद करीब 28 फीसदी है। अगर इस सीट के इतिहास के बारे में बात करें तो उत्तर पूर्वी दिल्ली लोकसभा सीट 2008 में अस्तित्व में आई। 2009 में पहली बार यहां पर लोकसभा का चुनाव हुआ, तब Congress के जयप्रकाश अग्रवाल ने जीत हासिल की थी। उन्होंने तीन लाख से ज्यादा वोटों से जीत दर्ज की थी। bjp के बीएल शर्मा को उन्होंने हराया था। इसके बाद 2014 के चुनाव में bjp ने यहां से Manoj Tiwari को उतारा। Manoj Tiwari ने यहां पर आम आदमी पार्टी के आनंद कुमार को शिकस्त दी। Manoj Tiwari को एक लाख पांच हजार वोटों से जीत मिली थी। इसके बाद 2019 के चुनाव में भी Manoj Tiwari एक बार फिर से चुनाव जीत गए थे। इस बार उन्होंने Congress की शीला दीक्षित को शिकस्त दी थी। दरअसल ये कहा जाता है कि दिल्ली में जब भी सीधा मुकाबला हुआ है तो bjp को नुकसान उठाना पड़ा है और अब जब मुकाबला त्रिकोणीय हुआ है तो bjp ने इसका फायदा उठाया है। 2014 और 2019 में Congress, आप और bjp के बीच त्रिकोणीय मुकाबला था, जिसका फायदा bjp को मिला। लेकिन इस बार आप और Congress ने गठबंधन किया है, यानी bjp और इंडिया गठबंधन में सीधी टक्कर है, जिस कारण से bjp मुश्किल में दिखाई दे रही है। 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर पूर्वी दिल्ली में करीब 23 लाख लोग रहते हैं। यहाँ पर 17 लाख वोटर्स हैं। इसमें से 9 लाख पुरुष मतदाता और करीब 8 लाख महिला मतदाता हैं।